गुड आफ्टरनून स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel IndiaOldDays में एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में दक्षिणापथ के लघु राजवंशों का इतिहास पढ़ेंगे। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, यदि आपने हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और वीडियोज़ को लाइक और शेयर करें ताकि आपके फ्रेंड्स तक भी इन्फॉर्मेशन पहुँच सके, और बेल आइकन दबाएँ ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिले। और मैं बता देना चाहती हूँ कि जो भी वीडियो हम लोग बना रहे हैं वो एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। अतः इतिहास विषय की तैयारी के लिए हमारे वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट हैं, अतः वीडियोज़ को आप अच्छे से देखिएगा। तो देखिए दक्षिणापथ के लघु राजवंश का इतिहास। कल्याणी के पश्चिमी चालुक्यों के शासन के बाद दक्षिणापथ में कई सामंतों ने अपनी स्वतंत्रता घोषित कर दी। इनमें देवगिरि जो उत्तरी महाराष्ट्र के यादव, द्वारसमुद्र के होयसल, कुन्तल के कदंब, मैसूर के गंग आदि विशेष रूप से उल्लेखनीय हैं। यहाँ पर हम इन सभी राजवंशों का विवरण आपको बताएंगे। तो देखिएगा देवगिरि के यादव, और इनके हमने अलग से भी वीडियो बनाए हैं, एक एक पर्टिकुलर जो लघु राज्य थे उनके वीडियो हमने बनाए हैं, तो और भी आप वीडियो देख सकते हैं। देवगिरि के यादव। चालुक्य नरेश सोमेश्वर चतुर्थ के निर्बल शासनकाल में उसका यादव सामंत भिल्लम, जो ग्यारह सौ सत्तासी से ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में अपनी स्वतंत्रता स्थापित करने वाला प्रथम महत्वाकांक्षी व्यक्ति था। उसने चालुक्य राज्य पर आक्रमण कर उसके उत्तरी जिलों पर अधिकार कर लिया। उसके दबाव के फलस्वरूप सोमेश्वर चतुर्थ को अपनी राजधानी कल्याणी छोड़कर बनवासी में शरण लेनी पड़ी। कल्याणी पर यादवों का अधिकार हो गया, परंतु होयसल नरेश बल्लाल द्वितीय ने ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी के लगभग सोरतूर तथा लकुंडी के युद्धों में भिल्लम को पराजित कर दिया। भिल्लम लड़ता हुआ मारा गया तथा बलात् उसके राज्य की उत्तरी सीमा कृष्णा नदी तक बढ़ गई। ठीक है, भिल्लम ने देवगिरि नामक नगर की स्थापना की तथा उसे अपनी राजधानी बनाया था। भिल्लम के बाद उसका पुत्र जैतुगी राजा बना। उसने वारंगल के काकतीय शासक रुद्र के ऊपर आक्रमण कर उसकी हत्या कर दी तथा उसके भतीजे गणपति को बंदी बना लिया। रुद्र के भाई महादेव के काल में संभवतः पुनः यादवों तथा काकतीयों में युद्ध हुआ। ग्यारह सौ निन्यानवे ईस्वी में महादेव की मृत्यु के बाद जैतुगी ने उसके पुत्र गणपति को मुक्त कर दिया तथा उसे वारंगल की गद्दी पर बिठाया। जैतुगी का पुत्र तथा उत्तराधिकारी सिंघन बारह सौ दस से बारह सौ सैंतालीस ईस्वी में हुआ। वह यादव वंश का सर्वाधिक शक्तिशाली शासक था। उसने होयसल नरेश बल्लाल के विरुद्ध पुनः संघर्ष प्रारंभ किया। इस प्रकार उसके राज्य में समस्त पश्चिमी तथा मध्य दक्षिण के प्रदेश सम्मिलित हो गए।
यादव वंश का अंतिम स्वतंत्र शासक रामचंद्र हुआ। 1309 ईस्वी में उसके राज्य पर अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण हुए। यादव पराजित किए गए तथा रामचंद्र ने अलाउद्दीन के सेनापति मल्लिक काफूर के सम्मुख आत्मसमर्पण कर दिया। अब आते हैं आपके हो, द्वारसमुद्र के होयसल। होयसल यादवों की एक शाखा थे जो अपने आप को चंद्रवंशी मानते थे। वे गंगवाड़ी के पश्चिम में चालुक्य नरेशों के सामंत के रूप में शासन करते थे। उनका राज्य चालुक्य तथा चोल साम्राज्यों के बीच एक मध्यस्थ राज्य था। चालुक्य नरेश सोमेश्वर तृतीय के समय में इस वंश के विष्णुवर्धन ने अपने को स्वतंत्र कर दिया। वह एक महत्वाकांक्षी शासक था और उसने चालुक्य राज्यों को जीतकर अपनी शक्ति का विस्तार कर दिया। ग्यारह सौ उनचास ईस्वी तक उसने धरवार के बंकापुर में अपने को सुदृढ़ कर लिया तथा अपनी राजधानी द्वारसमुद्र को अपने पुत्र की दीनता में छोड़ दिया। प्रारंभ में वह जैन मतानुयायी था, परंतु बाद में रामानुज के प्रभाव से वैष्णव हो गया। उसके बाद उसका पुत्र नरसिंह राजा बना। उसके समय में कलचुरी सरदार बिज्जल ने उस पर आक्रमण किया तथा बनवासी को उसे छीनकर अपने अधिकार में कर लिया। नरसिंह ने ग्यारह सौ तिहत्तर ईस्वी तक शासन किया। नरसिंह के बाद उसका पुत्र वीर बल्लाल द्वितीय, जो ग्यारह सौ तिहत्तर से ग्यारह सौ ग्यारह सौ सॉरी ग्यारह सौ तिहत्तर से बारह सौ ग्यारह ईस्वी तक राजा बना। उसने होयसल राज्य का आगे विस्तार किया। उसका चालुक्य शासकों से भी युद्ध हुआ। वस्तुतः उसी के काल में होयसल चालुक्यों की अधीनता से अपने को पूर्णता मुक्त, पूर्णतया मुक्त कर सके। 1190 ईस्वी में बल्लाल ने चालुक्य नरेश सोमेश्वर चतुर्थ तथा उसके सेनापति ब्रह्म को अंतिम रूप से परास्त किया, जिससे चालुक्य शक्ति का विनाश हो गया। उसके बाद बल्लाल के यादव भीलम के साथ कई युद्ध किए। अंततः ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में उसने गड्डम के निकट भीलम को पराजित किया तथा कृष्णा नदी तक के भूभाग पर अपना अधिकार कर लिया। परंतु 1210 ईस्वी में यादव वंश के सिंघन ने पुनः बल्लाल को पराजित कर उन प्रदेशों पर अपना अधिकार कर लिया। बल्लाल द्वितीय के बाद नरसिंह द्वितीय, सोमेश्वर तथा नरसिंह तृतीय ने 1211 से लेके और बारह सौ छियासी ईस्वी तक बारी बारी से शासन किया। उनका मदुराई के पांड्य वंश के साथ युद्ध होता रहा। होयसल कुल का अंतिम शासक नरसिंह तृतीय का पुत्र वीर बल्लाल तृतीय, जो 1310 से तेरह सौ उनचालीस ईस्वी में शासक बना। उसके शासनकाल, उसका शासनकाल 1310 से 11 ईस्वी में अलाउद्दीन खिलजी के सेनापति मल्लिक काफूर मल्लिक काफूर ने होयसल राज्य पर आक्रमण किया। वीर बल्लाल पराजित हुआ तथा उसने अलाउद्दीन को वार्षिक कर देना स्वीकार कर लिया।
उसने मल्लिक काफूर को अतुल संपत्ति उपहार में दी। वीर बल्लाल तेरह सौ उनचालीस ईस्वी तक अलाउद्दीन के करद के रूप में शासन करता रहा। इसके बाद होयसलों की स्वतंत्रता का अंत हो गया। अब देखिएगा जो होयसल वंश था उसके काल में कला एवं स्थापत्य। होयसल राजाओं का काल कला एवं स्थापत्य की उन्नति के लिए विख्यात है। उनके काल में मंदिर निर्माण की एक नई शैली का विकास हुआ। इन मंदिरों का निर्माण भवन के समान ऊँचे ठोस चबूतरे पर किया जाता था। चबूतरों तथा दीवारों पर हाथियों, अश्वारोहियों, हंसों, राक्षसों तथा पौराणिक कथाओं से संबंधित अनेक मूर्तियाँ बनाई गई हैं। उनके द्वारा बनवाए गए सुंदर मंदिरों के कई उदाहरण आज भी हलेबेडी, बेलूर तथा श्रवण बेलगोला में प्राप्त होते हैं। होयसलों की राजधानी द्वार समुद्र का आधुनिक नाम हल्लेबिड है, जो इस समय कर्नाटक राज्य में स्थित है। वहां के वर्तमान मंदिरों में होयसलेश्वर का प्राचीन मंदिर सर्वाधिक प्रसिद्ध है, जिसका निर्माण विष्णुवर्धन के शासनकाल में हुआ। यह 160 फुट लंबा तथा 122 फुट चौड़ा है। इसमें शिखर नहीं मिलता। इसकी दीवारों पर अद्भुत मूर्तियां बनाई हुई हैं, जिनमें देवताओं, मनुष्यों एवं पशु पक्षियों आदि सब की मूर्तियां हैं। विष्णुवर्धन ने 1117 ईस्वी में बेलूर में चेन्ना केशव मंदिर का भी निर्माण करवाया था। वह 178 फुट लंबा तथा 156 फुट चौड़ा है। <clears throat> मंदिर के चारों ओर वेष्टनी है, जिसमें तीन तोरण बने हैं। तोरण द्वारों पर रामायण तथा महाभारत से लिए गए अनेक सुंदर दृश्यों का अंकन हुआ है। मंदिर के भीतर भी कई मूर्तियाँ बनी हुई हैं। इनमें सरस्वती देवी का नृत्य मुद्रा में बना मूर्ति चित्र सर्वाधिक सुंदर एवं चित्ताकर्षक है। होयसल मंदिर अपनी निर्माण शैली तथा आकार प्रकार एवं सुंदरता के लिए प्रसिद्ध हैं। अब आता है कदम्ब राजवंश। कदम्ब राजवंश का उत्कर्ष चौथी शताब्दी ईस्वी के मध्य से दक्षिणापथ के दक्षिण पश्चिम में हुआ। इस समय समुद्रगुप्त के दक्षिणापथ अभियान के परिणाम स्वरूप कांची के पल्लवों की शक्ति कमजोर हो चुकी थी। कदम्ब लोग मानवीय गोत्रीय ब्राह्मण थे, जो अपने को हारीति पुत्र कहते थे। उनका मुख्य कार्य वेदों का अध्ययन तथा वैदिक यज्ञों का अनुष्ठान करना था। पहले वे पल्लवों की दीनता स्वीकार करते थे। इस वंश के मयूर शर्मन ने पल्लवों के विरुद्ध विद्रोह किया तथा अपनी स्वतंत्रता घोषित कर दी। वह कदम वंश का संस्थापक था। गंग राजवंश। कदम्बों तथा पल्लवों के राज्यों के बीच आधुनिक मैसूर के दक्षिण में गंगों का राज्य स्थित था। इस स्थान को गंगवंश के साथ लंबे समय तक संबद्ध रहने के कारण गंगवाडी कहा गया। गंग वंश का प्रारंभिक इतिहास अंधकारपूर्ण है। अभिलेखों में इस वंश का प्रथम शासक कोंकणी वर्मा बताया गया है। उसे जाहवीय कुल अर्थात गंगा का वंश तथा का काणवायन गोत्र कहा गया है। उसने कई युद्धों में ख्याति प्राप्त की तथा अपने लिए एक समृद्धिशाली राज्य का निर्माण कर लिया। वह धर्म महाराजाधिराज की उपाधि धारण करता था, जो उसकी स्वतंत्र स्थिति का सूचक है। कोंकणी वर्मा का समय 400 ईस्वी के आसपास माना जा सकता है। गंगों की प्रारंभिक राजधानी कुंवरलाल अर्थात कोलार थी, जो बाद में तलकाड हो गई थी। वारंगल का काकतीय वंश। काकतीय लोग अपने को चोल करिकाल का वंशज मानते थे। इस वंश का पहला ज्ञात शासक बेद प्रथम था, जिसने राजेंद्र चोल के आक्रमण से उत्पन्न अव्यवस्था का लाभ उठाकर नलगोंड अर्थात हैदराबाद में अपने लिए एक स्वतंत्र राज्य स्थापित कर लिया। उसका पुत्र तथा उत्तराधिकारी प्रोल प्रथम वातापी के पश्चिमी चालुक्यों का सामंत था। उसने चालुक्य नरेश सोमेश्वर प्रथम की ओर से युद्धों में भाग लिया तथा पर्याप्त ख्याति अर्जित कर ली। उसकी सेवाओं से प्रसन्न होकर सोमेश्वर ने अमकोंड विषम वारंगल में हनुमकुंड का उसे स्थायी सामंत बना दिया। उसके उत्तराधिकारी बेद द्वितीय, जो एक हजार उन्यासी से एक हजार नब्बे ईस्वी में ने चालुक्य नरेश विक्रमादित्य से कुछ और प्रदेश प्राप्त किए तथा अपनी राजधानी अमकोंड में स्थापित की। चालुक्य साम्राज्य के विघटन काल में काकतीय वंशी प्रोल द्वितीय ने अपने को चालुक्यों की अधीनता से मुक्त कर लिया तथा गोदावरी और कृष्णा नदियों के बीच के प्रदेश पर अपना एकछत्र शासन स्थापित कर लिया। उसने चालुक्य नरेश तैल तृतीय को पराजित कर बंदी बना लिया, परंतु बाद में उसे स्वतंत्र कर दिया। उसका पुत्र रुद्रदेव एक कुशल योद्धा था। उसने भी तैल को परास्त किया, परंतु यादव नरेश जैतुगी ने युद्ध में रुद्रदेव की हत्या कर दी तथा उसके भतीजे गणपति को ग्यारह सौ छियानवे ईस्वी के लगभग बंदी <clears throat> बना लिया। रुद्रदेव का छोटा भाई महादेव उसके बाद राजा बना तथा उसने केवल तीन वर्षों तक ही शासन किया। ग्यारह सौ निन्यानवे ईस्वी में जैतुगी ने गणपति को स्वतंत्र कर दिया और वह काकतीय वंश का राजा बना। तो देखिएगा, इस वीडियो में हमने अच्छे से जो वीडियो में हमने अच्छे से जानकारी प्राप्त की, जो दक्षिणी भारत के जो लघु राजवंश थे उनके बारे में हमने पढ़ा और ये वीडियो एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। अतः आप वीडियो को बार-बार देखें और हमारे YouTube channel India old age पे बने रहें।